नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप चेंज कर सकते हैं इनकरेक्ट या रॉन्ग sales receipts या purchase जो आपके AIS के अंदर एनुअल information Statement के अंदर आ रही है। तो कैसे आप ई फाइलिंग पोर्टल का यूज़ करके AIS के अंदर अपनी रिसीट, sales, टर्नओवर या purchase को चेंज कर सकते हैं फीडबैक का यूज़ करके। तो चलिए दोस्तों समझते हैं कैसे आपको ई फाइलिंग पोर्टल पे इसको चेंज करना है। इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। सिंपल है दोस्तों, सबसे पहले आपको आना होगा incometax के इस पोर्टल पे, आके कर लेंगे लॉगिन, जैसा कि मैंने कर लिया है यहाँ पे लॉगिन। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे आ, सर्विस में जाना है और सर्विस में जाने के बाद आपको जाना है एनुअल information Statement AIS में। ठीक है, ये आपको कंप्लायंसेस पोर्टल पे ले जाएगा। प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से जो कंप्लायंसेस पोर्टल है वो हो जाएगा ओपन। ये है देख सकते हैं, ये है AIS। अभी आपको AIS में आना है और यहाँ से आपको एनुअल information Statement में आना है, यानी AIS के अंदर फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस के लिए। ठीक है, अभी जिस भी टीडीएस या टीसीएस के लिए आपको सबमिट करना है अपना फीडबैक, वहाँ से आपको पार्टी या कस्टमर को या क्लाइंट को सेलेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे कि बात करें हरविंदर मल्होत्रा, यहाँ पे जो मेरा टीडीएस डिडक्ट किया गया है और जो मैंने बिलिंग करी है उसके बीच में डिफरेंस है, इतने की मेरी बिलिंग नहीं हुई है, डिफरेंस है। तो क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते के साथ ही जो क्वार्टर वाइज रिटर्न उन्होंने टीडीएस की फाइल करी है वो आपको दिख जाएगी। जनवरी से फोर जनवरी से मार्च का फोर्थ क्वार्टर, जनवरी से मार्च का फोर्थ क्वार्टर, फरवरी में ये अमाउंट दिखाया हुआ है, मार्च में ये दिखाया हुआ है। दरअसल यहाँ पे मार्च में जो अमाउंट है वो एक्सेस अमाउंट शो है जो मैंने बिलिंग किया है उससे। तो क्या है, यहाँ पे अपना फीडबैक दे सकते हैं कि जो अमाउंट शो किया गया है वो एक्सेस है। तो इस ऑप्शनल पे क्लिक करेंगे, फीडबैक जो होता है वो ऑप्शनल है, चाहे तो आप दे सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है। अभी ये जो अमाउंट आ रहा है पचास ग्यारह, यानी पचास लाख का जो अमाउंट है और इस पर जो टीडीएस डिडक्ट हुआ है ये गलत हुआ है क्योंकि अमाउंट मेरी जो बिलिंग है वो कम है और इन्होंने अमाउंट ज़्यादा शो किया हुआ है। तो क्या करेंगे, फीडबैक को सेलेक्ट करेंगे। अब ये बोलता है कि इन्फॉर्मेशन क्या करेक्ट है या इनकरेक्ट है, या रिसिप्ट इज़ नॉन टैक्सेबल है, क्या है ये। अगर नॉन टैक्सेबल है तो अपना फीडबैक भी दिखा सकते हैं। Receipt in nature of reimbursement और एक्सपेंसेस है, या रिफंडेबल सिक्योरिटीज़ है, या ट्रीट एज कैपिटल receipts है, या fully information fully not correct, पूरा का पूरा करेक्ट नहीं है, या पैन जो है वो अदर पैन या ईयर से रिलेटेड है, ठीक है, या डुप्लीकेट है इंफॉर्मेशन, या इंक्लूड है अदर इंफॉर्मेशन, या इंफॉर्मेशन डिनाई, क्या है, आप क्या करना है यहाँ पे अपना फीडबैक देना चाहते हो। तो बात कर लेता हूँ, मेरा यहाँ पे जो अमाउंट है वो information not fully correct, fully correct नहीं है, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, कौन से क्वार्टर का, फोर्थ क्वार्टर का, जनवरी से मार्च का अमाउंट ये दिया गया है, लेकिन मेरे हिसाब से जो अमाउंट है वो इतना नहीं है क्योंकि जो मेरी मार्च की sales है वो कम थी।
तो मेरे हिसाब से जो मार्च की सेल है वो मैं ले लेता हूँ जनवरी से मार्च के अंदर। सो दोस्तों बात करें जो जनवरी से मार्च का क्वार्टर है, इस क्वार्टर के अंदर जो मेरी sales बनती है वो कम बनती है और इन्होंने अमाउंट ज़्यादा दिखाया हुआ है। तो जो sales बनी है वो बनी है पच्चीस इक्यानवे पाँच सौ, पच्चीस इक्यानवे पाँच सौ का अमाउंट है। और इस पर टी डी एस की बात करें, टी डी एस डिडक्टेड या टी डी एस डिपॉजिट वाले अमाउंट को आप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन जो अमाउंट मेरा बना है मैंने वो अमाउंट ये रिपोर्ट किया कि हाँ मैंने इतने की सेल दिखाई है, उन्होंने अमाउंट एक्स्ट्रा दिखा रखा है, पच्चीस इक्यानवे पाँच सौ का है, ठीक है। अभी क्या करना है, इसको करना है सबमिट, अपना फीडबैक सबमिट कर देंगे। सबमिट कर दिया, हमारा फीडबैक सबमिट हो गया। देख सकते हैं जो फीडबैक सबमिट हुआ है वो आपको टी आई एस के अंदर यानी टैक्स पेयर information समरी के अंदर दिख जाएगा। इसको अभी करना है क्लोज, ठीक है। उसके बाद बात करें दोस्तों हरविंदर मल्होत्रा के अंदर ही आ, जो फोर्थ क्वार्टर है, फोर्थ क्वार्टर के अंदर भी डिफरेंस है फरवरी वाले अमाउंट में, फरवरी वाला अमाउंट भी ज़्यादा शो किया हुआ है। तो क्या करेंगे, यहाँ भी मुझे मैं फीडबैक दे रहा हूँ, यानी अमाउंट चेंज करना है, ठीक है। तो क्या करना है, फीडबैक सेलेक्ट करना है, information फुल्ली करेक्ट नहीं है तो information यहाँ से ले सकते हैं, information is not fully correct, ठीक है। यहाँ से ले लिया। अमाउंट कितना है, अमाउंट टीडीएस का जो डिडक्ट हुआ है या टीडीएस डिपॉजिट का अमाउंट चेंज नहीं होगा, केवल आप जितना अमाउंट क्रेडिट किया है या पेड किया है उसको आप चेंज कर सकते हैं। तो ये अमाउंट है सात उन्यासी, सात लाख उन्यासी हज़ार, ठीक है। ये ले लिया मैंने, यहाँ भी अपना फीडबैक सबमिट कर दिया। सो दोस्तों देख सकते हैं अब यहाँ पे जो अमाउंट हो गया वो हो गया सड़सठ लाख का, पहले पंचानवे लाख का था। मॉडिफिकेशन हमने करी दो एंट्रियों के अंदर, टीडीएस के अंदर। यहाँ पे देख सकते हैं फोर्थ क्वार्टर के अंदर पहला उन्होंने पचास लाख दिखा रखा है मार्च में, जो कि मेरे बुक्स के हिसाब से जो मैंने बिलिंग कर बिलिंग करी हुई है वो पच्चीस लाख है, ठीक है। उसी प्रकार से फोर्थ क्वार्टर में फरवरी के अंदर उन्होंने ग्यारह लाख दिखाया हुआ है, मेरा यहाँ पे सात उनासी है, ठीक है। तो मॉडिफिकेशन करने के बाद अब आप देखेंगे जो फाइनल अमाउंट आता है AIS के अंदर आ, इस पर्टिकुलर पार्टी से रिलेटेड, वो यहाँ पे देख सकते हैं ये आ रहा है सड़सठ लाख, पहले पंचानवे था अब सड़सठ लाख हो गया। अभी इसी प्रकार से आपको क्या करना है, टैक्स information समरी में आएंगे तो अब ये बोलेगा कि जो आपकी बिजनेस receipts है वो ये है, पहले अंठानवे थी अब सत्तर हो गई बिजनेस receipts, जिसके अंदर हरविंदर मल्होत्रा का भी है और भी पार्टीज है उनका भी है, जिनका अब अमाउंट एक्चुअल ये हो गया है, ठीक है। तो अब जब भी आप income tax return को प्रिपेयर करेंगे तो इस अमाउंट का यूज़ करके आप income tax return को प्रिपेयर कर सकते हैं, इतनी अपनी सेल दिखा सकते हैं जो आपके बुक्स के हिसाब से। अभी काउंटर पार्टी के पास भी इसकी information जाएगी, वो देखेंगे इसकी डिटेल्स को जो हमने यहाँ पे रिपोर्ट करी है। तो ऐसे आपको यहाँ पे मॉडिफिकेशन के लिए आ, अपना फीडबैक सबमिट करना है। तो AIS के अंदर एनुअल इन्फॉर्मेशन में इस प्रकार से अपने मॉडिफिकेशन को सबमिट कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपने अपना फीडबैक गलत भर दिया है तो यहाँ पे आके, जैसे कि मैंने फीडबैक दिया, मैंने बताया कि जो इन्फॉर्मेशन है वो फुल्ली करेक्ट नहीं है, तो जब भी आपको लगता है तो इस पर आके modify feedback का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करके अगर आपने मॉडिफिकेशन में ही अमाउंट को गलत भर दिया है तो मॉडिफाई कर सकते हैं अपने फीडबैक को भी। ठीक है, तो ऐसे अपने AIS के अंदर फीडबैक को दे सकते हैं और अपनी sales, ग्रोस receipts या टर्नओवर को ठीक कर सकते हैं। टीडीएस रिटर्न में शो कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे टीआईएस के अंदर देख सकते हैं कि टीआईएस के अंदर जो आपकी प्रोसीड वैल्यू तो ये है, लेकिन ड्राइव्ड वैल्यू ये है जो कि ais के अंदर आपने चेंज किया है। अब ais के अंदर भी दो तरह की वैल्यू आती है, देख सकते हैं, ये है AIS। AIS के अंदर आपको यहाँ पे वैल्यूज़ दिखेगी, ये है आपकी modify वैल्यू नीचे वाली ब्रैकेट में जो है, और ऊपर जो है वो एक्चुअल जो टीडीएस की रिटर्न में वो आ रही है। तो ऐसे आपको AIS का यूज़ करना है income tax portal पे आके और अपना फीडबैक देके अपनी अमाउंट को, अपनी वैल्यूज़ को आप ठीक कर सकते हैं। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।